आदेश गुप्ता जी और दिल्ली विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष श्री रामवीर सिंह जी बिधूड़ी और पूर्व प्रदेश अध्यक्ष विधायक श्री विजेंद्र गुप्ता जी इस प्रेस वार्ता को संबोधित करेंगे। मैं इस प्रेस वार्ता में हमारे प्रदेश के प्रवक्ता मेरे साथी भाई आदित्य का स्वागत करता हूँ और माननीय आदेश जी से निवेदन करता हूँ कि प्रेस वार्ता को संबोधित करें।
धन्यवाद नवीन जी। सबसे पहले मैं मीडिया के बंधुओं को नमस्कार करता हूँ और क्षमा चाहता हूँ कि आधे घंटे विलंब हुआ है और आज की इस महत्वपूर्ण प्रेस वार्ता में उपस्थित दिल्ली विधानसभा में प्रतिपक्ष के नेता आदरणीय श्री रामवीर सिंह बिधूड़ी जी, दिल्ली भारतीय जनता पार्टी के पूर्व अध्यक्ष और रोहिणी से विधायक आदरणीय श्री विजेंद्र गुप्ता जी, श्री नवीन कुमार जी, श्री आदित्य झा जी, मीडिया के साथियों, आज बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दे पर आपसे बात करने के लिए आए हैं। पिछले दिनों जब से विधानसभा के पटल पर डीटीसी बसों के खरीद के मामले को उजागर हमारे विधायक श्री विजेंद्र गुप्ता जी ने इस मामले को उजागर किया और इस मामले को लेकर दिल्ली विधानसभा में विपक्ष के नेता बिधूड़ी जी और भारतीय जनता पार्टी के सभी विधायक और कार्यकर्ता लगातार आंदोलन कर रहे हैं कि बसों की खरीद में और उसके मेंटेनेंस, जो मेंटेनेंस दिया गया है वो बसों का मेंटेनेंस है या फिर आम आदमी पार्टी अपने चुनावी मेंटेनेंस के लिए खर्चा ले रही है। इसके लिए जब आंदोलन किया और एलजी साहब ने एक कमेटी बनाई, आज ये आम आदमी पार्टी की तरफ से प्रचारित किया जा रहा है कि बसों की खरीद के मामले में क्लीन चिट मिल गई है। मीडिया के साथियों, मित्रों, मैं आपको बताना चाहता हूँ असलियत क्या है। और असलियत यह है कि वो क्लीन चिट उसमें साफ लिखा है कि हमने मेंटेनेंस के मामले को, टेंडर को फ्रेश टेंडर करने के लिए कहा है। आप ये बताइए, 3500 करोड़ के टेंडर आपने किया, आप जाँच करने के बाद कह रहे कि वो टेंडर गलत था, तभी तो आप कह रहे नया टेंडर होना चाहिए। अगर उसमें फाइनेंशियल इरेगुलरिटीज नहीं थी, अगर उसमें वित्तीय अनियमितताएँ नहीं थी, तो आप फिर वो टेंडर को वापस क्यों करवा रहे हो?
क्योंकि उसमें गड़बड़ी थी, क्योंकि उसमें गड़बड़ी का प्रथम दृष्टया पाया गया, इसीलिए आपने जांच की, नहीं तो आप जांच नहीं करते। और जांच की तो उसमें पाया गया कि इसके अंदर जो मेंटेनेंस के लिए आपने 10 साल का मेंटेनेंस 3500 करोड़, 1000 बसों की खरीद 850 करोड़ और 3500 करोड़ रुपए आप मेंटेनेंस पर खर्च कर रहे हैं। उस खरीदने पे तीन साल की वारंटी फ्री मिलती है, मेंटेनेंस फ्री है, वो खरीद में अलग से घोटाला है। आप तीन साल की खरीद, तीन साल खरीदने के साथ तीन साल की वारंटी मिल रही है, दस साल की आप मेंटेनेंस अलग से ले रहे हैं, पैंतीस सौ करोड़ का टेंडर कर रहे हैं। दोनों में घपला हुआ है और दोनों के टेंडर गलत हुए। मैं ये कहता हूं, पहली बात भारतीय जनता पार्टी की डिमांड थी कि आप सबसे पहले परिवहन मंत्री और जितने अधिकारी उसमें लिप्त हैं उनका इस्तीफा होना चाहिए, उसके बाद जांच होनी चाहिए, क्योंकि कोई भी जांच निष्पक्ष तभी हो सकती है जब उसके संबंधित मंत्री और जो अधिकारी हैं वो उस जगह से अलग हों, नहीं तो किस तरह से तथ्यों को तोड़ा मरोड़ा जाएगा, एविडेंस को कमजोर किया जाएगा, इसका पूरा अंदेशा है। और मैं आज बड़ी जिम्मेदारी के साथ कहना चाहता हूं कि जिस तरह से यह भ्रम फैलाया जा रहा है कि क्लीन चिट मिल गई है इस रिपोर्ट से, इसी रिपोर्ट में लिखा है कि इसी रिपोर्ट में है कि हमने जो टेंडर प्रक्रिया है मेंटेनेंस की जो 3500 करोड़ रुपए की है वो गलत है और इसीलिए एलजी साहब ने इस, इस, इस रिपोर्ट में कहा गया उसको टर्न डाउन किया गया। अरे आपने एक इतना बड़ा स्कैम कर दिया, इतना बड़ा घोटाला कर दिया, लेन देन कर लिया, आपने टेंडर दे दिया। अरे कोई ना कोई तो गड़बड़ी होगी जो आपने डर की वजह से ये बसें नहीं खरीदी। ये बात अलग है कि पहले से आप दिल्ली की जनता को भ्रम में रख रहे हो, झूठ में रख रहे हो, पहले से ही बसें दिल्ली में कम है और आपकी नीयत इतनी खराब हो चुकी है कि बसों की खरीद में आपने बेइंतहा, ये बेइंतहा भ्रष्टाचार की एक मिसाल है कि एक हजार बसों को 850 करोड़ में खरीदा और 3500 करोड़ रुपए उसके मेंटेनेंस में। जिस तरह से ये जो बातें सामने आ रही है, रिपोर्ट में आ रहा है, उससे साफ जाहिर है कि इसकी मेंटेनेंस में भारी भ्रष्टाचार हुआ है। अगर ये टेंडर वापस हो रहा है, इस टेंडर को टर्न डाउन किया जा रहा है, इस रिपोर्ट में जो लिखा है कि इस टेंडर को टर्न डाउन कर रहे हैं, इसका सीधा अर्थ है कि ये गलत है, इसमें भ्रष्टाचार हुआ है और इस पर सबसे पहले दिल्ली के परिवहन मंत्री इस्तीफा दे। पहली हमारी डिमांड है दिल्ली के परिवहन मंत्री इस्तीफा दे और उसके बाद दूसरी डिमांड है कि इसका एंटी करप्शन ब्यूरो से इसकी जांच की जाए, क्योंकि जो भी इसके अंदर वित्तीय अनियमितताएं, भ्रष्टाचार, घोटाला हुआ है वो साफ हो जाएगा। भारतीय जनता पार्टी की यही डिमांड है। धन्यवाद।
मेरा दिल्ली विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष श्री रामवीर सिंह जी बिधूड़ी से निवेदन है कि प्रेस वार्ता को संबोधित करें।
जरूरत नहीं हो जाएगा। दिल्ली प्रदेश भारतीय जनता पार्टी के सम्मानित अध्यक्ष आदरणीय श्री आदेश गुप्ता जी, दिल्ली प्रदेश भारतीय जनता पार्टी के पूर्व अध्यक्ष वरिष्ठ विधायक आदरणीय श्री विजेंद्र गुप्ता जी, मीडिया के प्रमुख आदरणीय नवीन कुमार जिंदल जी, पार्टी के प्रवक्ता आदरणीय श्रीमान आदित्य झा जी, सभी मीडिया के सम्मानित साथियों, देखिए विस्तार से तो आपको श्री विजेंद्र जी बताएंगे, मैं दो मिनट में अपनी बात को समाप्त करूंगा। दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर को हम सभी आठ विधायक मिले थे और जो एसीबी के मुखिया हैं उनको भी हम सभी आठ विधायक मिले थे। एलजी को भी और एसीबी के मुखिया को हमने लिखित कंप्लेंट दी थी। हमारी कंप्लेंट थी कि डीटीसी की जो एक हज़ार बसें खरीदी जा रही हैं उनके ऊपर लगभग 890 करोड़ रुपया खर्च हो रहा है और उनके रख रखाव के ऊपर डीटीसी 3500 करोड़ रुपया खर्च करेगी। जैसे आदरणीय अध्यक्ष जी ने कहा कि भी तीन साल का तो वारंटी पीरियड था और हम तीन साल तक हर महीने मेंटेनेंस के नाम पे इन कंपनियों को 30 करोड़ रुपया हर महीने देंगे तो इसमें कहीं ना कहीं घोटाला हुआ है। हमने एक बात और भी कही थी कि देखिए, डीटीसी के पास अपना स्टाफ है, पर्याप्त स्टाफ है, उसमें टेक्निकल लोग भी हैं, उसमें जो मैकेनिक उनके, इनके पास भरपूर हैं। तो यदि डीटीसी की बसों में कोई खराबी होती है या उनकी साफ सफाई की बात है तो जो डीटीसी के पास अपना स्टाफ है उससे ये कार्य करवाया जाए। इनके पास अपने बस डिपोज में वर्कशॉप है। तो दो बातें हमने कही कि 3500 करोड़ रुपया जो मेंटेनेंस पे दिया जा रहा है, इसमें कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार हुआ है। दूसरी, दूसरा सुझाव हमने ये दिया कि आप अपने ही कर्मचारियों से मेंटेनेंस का काम लें। तो आज हम ये कह सकते हैं कि यदि ये रिपोर्ट ये कह रही है कि जो मेंटेनेंस का जो काम है उसमें कहीं ना कहीं कोई गड़बड़ी उनको दिखाई दे रही है और वो कह रहे हैं कि इसको रद्द किया जा रहा है, तो यदि रद्द किया जा रहा है तो ये स्वीकार कर लिया गया है कि हाँ, जो सभी विधायकों ने राइटिंग में दिल्ली के एलजी को दिया, दिल्ली के एसीबी के मुखिया को दिया, तो ये स्पष्ट हो गया है कि जो बात हम कह रहे थे कि मेंटेनेंस में जो 3500 करोड़ रुपया खर्च किया जा रहा है, ये बड़ा भारी स्कैंडल है। आज हम इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से दिल्ली के एलजी से मांग करते हैं कि वे तुरंत दिल्ली के परिवहन मंत्री श्री कैलाश गहलोत को उनके पद से बर्खास्त करें और अब इसकी फर्दर जांच जो है वो एंटी करप्शन ब्यूरो के जो स्पेशल सीपी हैं उनको दे दी गई है। केवल केवल दिल्ली को एलजी को उसकी अनुमति देनी है।
टोटल
तो आज हम एलजी से भी मांग करते हैं कि वे एंटी करप्शन ब्यूरो को जांच करने की अनुमति दें और यदि उसमें देरी होगी तो दिल्ली प्रदेश भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता, सभी विधायक, आदरणीय अध्यक्ष श्री आदेश गुप्ता के नेतृत्व में हम लोग जहां भी हमको धरना प्रदर्शन जो भी सख्त से सख्त कार्रवाई करनी पड़ेगी हम करेंगे।
प्रोक्योरमेंट मेंटेनेंस इनका आरएफपी भी करा दिया।
रिपोर्ट से साबित हो गया है और जो हमारी शिकायत थी वह सही पाई गई है। तो इसलिए अब परिवहन मंत्री या तो इस्तीफा दे और इस्तीफा नहीं देते हैं तो उनको बर्खास्त किया जाए। यही मैं इस प्रेस के माध्यम से दिल्ली के उपराज्यपाल से मांग करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।
मैं दिल्ली प्रदेश के पूर्व अध्यक्ष रोहिणी से विधायक भाई विजेंद्र गुप्ता जी से अनुरोध करता हूँ प्रेस वार्ता को संबोधित करें।
साथियों, आज बड़ी स्थिति को देखकर हैरानी हो रही है। हैरानी इसलिए कह रहा हूं कि जो लोग भ्रष्टाचार को उजागर करने की बात करते थे और जिस नाम पे पार्टी बनी और जो लोग भ्रष्टाचार खत्म करने की बात करते थे वो आज भ्रष्टाचार के वकील बन गए और भ्रष्टाचार को छुपाने के लिए हर भरसक कोशिश कर रहे हैं और उसको क्लीन चिट देने की कोशिश कर रहे हैं। मैं आपको कम समय में ज़्यादा बात कहने की कोशिश करूंगा। पहला विषय तो ये, मैं कमेटी के पॉइंट नंबर फाइव को पढ़ रहा हूं। The committee examined the material on record and observed that the allegations in the complaint essentially pertain to the maintenance contract of buses. The committee therefore focused its attention only on procurement process for AMC of the buses. In doing so, the committee narrowed down the key issues germane to the inquiry and asked DTC to give the give its written comments on the following. पहला तो ये आप स्पष्ट है कि कमेटी ने इसको फोकस किया है एएमसी पर, एनुअल मेंटेनेंस कॉन्ट्रैक्ट पर। हमारी जो कंप्लेंट है वो एएमसी पर है, जिसमें 3500 करोड़ रुपया में भारी भ्रष्टाचार हुआ है। तो कमेटी ने जांच किसकी की है? एएमसी की। और उसका निष्कर्ष क्या दिया है कि एएमसी के कॉन्ट्रैक्ट को रद्द कर दो। तो आप सोचिए कि एएमसी की जांच के लिए कमेटी काम कर रही है और उसका निष्कर्ष दे रही है कि इसको रद्द कर दो, दोबारा टेंडर करो।
तो केजरीवाल जी, अगर भ्रष्टाचार नहीं है तो एएमसी के टेंडर को चलाओ आगे, चलाओ आगे आप। हम कब कह रहे हैं अब मत चलाओ, हम तो जानते हैं कि आप इसमें चोरी कर रहे हैं, भ्रष्टाचार कर रहे हैं, जेल जाने वाले हैं। अभी आप ही कहोगे जब जेल जाने की बारी आएगी कि हमने तो एएमसी का कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर दिया था, तो लेन देन तो हुआ ही नहीं है, हम तो चाहते हैं आप लेन देन कर लो। तो पहला तो हमारा ये कहना है कि आप एएमसी को चालू रखना, ठीक है। कमेटी कह रही है कि एएमसी को रद्द कर दो क्योंकि इसमें भ्रष्टाचार है, पहली बात। दूसरी बात यह है कि जो कमेटी ने कहा, the RFP for AMC did not mention any method of evaluation for arriving at the lowest bid value. Bid for AMC were evaluated, evaluated by DTC on a weighted average basis, taking the projected cash flow over the 12 years period. कहने का अर्थ ये है, पहली लाइन में निष्कर्ष है कि जो आरएफपी है for AMC did not mention any method of, यानी कि कैसे इसको इवेल्युएट किया जाएगा वो कोई मेथड ही अडॉप्ट नहीं किया। दूसरी बात। तीसरी बात यह है कि ग्लोबल टेंडरिंग की बात की गई, लेकिन इसमें जो कंडीशंस थी ग्लोबल टेंडरिंग की, वो floating the global tender for purchase of buses, these conditions have not been observed, यानी कि जीएफआर के पहले नॉर्म का वायलेशन मैंने पहले बताया। दूसरा ये कि आपने ग्लोबल टेंडरिंग की बात की गई, लेकिन उसके जो लॉ है उसको फॉलो नहीं किया, उसकी ग्लोबल टेंडरिंग नहीं हुई। फिर आप लिखते हैं कि जो क्राइटेरिया, ये रिपोर्ट की बातें बता रहा हूं मैं, जो रिपोर्ट में निकल के सामने आया है, जो रिपोर्ट कह रही है कि आपने जीएफआर रूल्स का जो वायलेशन किया है, आपने टेंडरिंग प्रोसेस का वायलेशन किया है, आपने एस्टिमेशन नहीं निकाला। अब देखिए कमेटी क्या कहती है। कमेटी कहती है कि आपने एक टेंडर किया बस खरीद का, उसमें आपने लिखा कि जो बस का टेंडर लेगा उसे ही एएमसी का कॉन्ट्रैक्ट मिलेगा। अब बस के टेंडर में दो पार्टी आई, फिर आपने कंडीशन दे दी कि हम एक आदमी को बस का ऑर्डर नहीं देंगे, जो लोएस्ट होगा उसको 70% बस खरीदेंगे और जो सेकंड लोएस्ट होगा उसको हम 30% बस खरीदेंगे। ठीक है, दो पार्टी आई तो ये तय हो गया भाई दो पार्टी आई है तो एक को 700 बसों का ऑर्डर मिलेगा, एक को 300 बसों का ऑर्डर मिलेगा। यहां तक तो ठीक है भाई, ये दो पार्टी आई, आपने एल वन एल टू कहा था, अब आपने उसके साथ जोड़ दिया कि जो बस सप्लाई करेगा उसको ही एएमसी मिलेगा।
अरे भैया, जब उसको एएमसी मिलेगा तो ये तो सुनिश्चित हो गया ना कि जब आप पाँच महीने बाद आप एनुअल मेंटेनेंस कॉन्ट्रैक्ट का टेंडर करते हैं तो वो सिर्फ एक आई वॉश है। उस टेंडर का फायदा क्या हुआ? अप्लाई तो ये दो ही लोग कर सकते हैं, यानी कि कंपटीशन को स्क्वीज कर दिया गया। और उन दोनों लोगों को पता है ये मेंटेनेंस का कॉन्ट्रैक्ट तो हमको ही मिलेगा, क्योंकि एल वन एल टू हम है, हम में से एक 700 बस देगा, एक 300 बस देगा। तो ये जो 3500 करोड़ का टेंडर जिस पर हमारी उंगली उठी है, जिसको हमने पॉइंट आउट किया है कि आप कह रहे हैं हमने ग्लोबल टेंडर कर दिया, ग्लोबल टेंडरिंग का कोई प्रोसेस अडॉप्ट नहीं किया, उसकी आपने कोई कमेटी कह रही है, ये मैं नहीं कह रहा, ये सब आपको कागज हम दे देंगे। कमेटी ने ही कहा है कि आपने जो टेंडर को बिल्कुल क्लोज कर दिया, उसमें कंपटीशन तो हुआ ही नहीं, उसमें किसी को एंटर करने का अधिकार ही नहीं दिया आपने। और दूसरा, आपने ये एस्टिमेट ही नहीं निकाला कि ये जो कॉस्ट है एस्टिमेशन की, इसका एस्टिमेट की, इसका एस्टिमेट ही नहीं निकाला कि इसका जो कॉन्ट्रैक्ट है जो आप दे रहे हैं साढ़े तीन हजार करोड़ में, इसका बेसिस क्या है। पैंतालीस रुपए पर किलोमीटर जो आप तय कर रहे हैं, कमेटी कह रही है, ये हम नहीं कह रहे। मैं जो भी बात आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं, इस कमेटी की रिपोर्ट को कर रहा हूं, और वो हम आपको दे देंगे, वो जो कमेटी ने लिखा है वो हम आपको दे देंगे। तो कमेटी कहती है कि आपने, जब आपके पास कोई बेसिस ही नहीं है तो आप जो रेट आ रहे हैं और रेट डालने वाले लिमिटेड लोग हैं, दो ही लोग हैं, तो आप इसको कैसे जाँच करोगे कि ये जस्टिफाइड है? आपने इसको तो कहीं इवेल्युएट कराया ही नहीं कि रेट होना क्या चाहिए। और ये फाइनेंशियल रूल्स का एक बहुत बड़ा, बहुत बड़ा वायलेशन है कि आप जो रेट उन्होंने दे दिए वो आपने मान लिए, और वो छोटा मोटा उसमें पेमेंट नहीं है, आप 30 करोड़ रुपए हर महीना है आप, जबकि बस सरकार की, ड्राइवर सरकार का, कंडक्टर सरकार का, फ्यूल सरकार का, जिससे बस चलती है सीएनजी, और डिपो जहाँ बस खड़ी होगी वो सरकार की, सब कुछ सरकार का, फिर भी इन कंपनियों को 45 रुपए पर किलोमीटर आप दे रहे हैं और उसका कोई जस्टिफिकेशन आपके पास नहीं है। तो ये बात ये इसमें ये भी आ गई। फिर उसके बाद इन्होंने ये भी लिख दिया कि आपने जीएफआर रूल्स के क्या-क्या वायलेशन किए हैं जो अवॉइड किए जा सकते थे, वो भी इसमें लिख दिया है। फिर इसमें इंटरनल असेसमेंट को भी पर भी सवाल उठाए हैं और लिखा है D D T C did not give any estimated cost of the AMC in the RFP. ये खुद कमेटी ने कहा है कि आपने जो आरएफपी निकाला उसमें एस्टिमेटेड कॉस्ट तो दी नहीं, ये इसमें साफ रूप से कहा गया है। फिर कमेटी ने सारा वो करने के बाद ये कहा कि ये जो, अ, कमेटी ने जो प्रपोज किया है, a fresh bid for AMC could also be considered with revised service level agreement and ensuring widened participation. यानी कि इसमें कमेटी ने साफ रूप से कह दिया कि ये रीटेंडरिंग के लिए जाना चाहिए। ये सारे पेजेस हम आपको दे देंगे। और both bidders had an assured number of buses to maintain since only two bidders participated in the purchase bid, hence there was no real price discovery in absence of any cost benchmarking, benchmaking. ये सारे पेजेस जो हैं कमेटी की रिपोर्ट के हैं, जिसमें साफ रूप से और अंत में कमेटी ने ये कहा है कि इसका रीटेंडर होना चाहिए। निष्कर्ष जिसकी जाँच हुई उस टेंडर को कैंसिल करने की बात की है। फिर इसके बाद हम शॉर्ट में बताता हूं आपको, सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट जो जाँच कर रहा है, कौन किस चीज की जाँच कर रहा है? ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट की जाँच कर रहा है। अब आप बताइए, कमेटी में सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट खुद बैठा है और अपने खिलाफ जाँच कर रहा है, तो क्या ये संभव है वो अपने बारे में ये कहेगा मुझे जेल भेज दो, या मेरे खिलाफ एफआईआर दर्ज कर दो, या मेरे खिलाफ क्रिमिनल केस दर्ज कर लो? वो तो यही कोशिश करेगा मामला यहीं खत्म हो जाए, भाई टेंडर कैंसिल कर दो। तो ये क्या कर रहे हैं कि भाई चोर पकड़ा गया, माल बरामद हो गया, हाँ जी माल बरामद हो गया, ठीक है माल रखो, चोर को जाने दो, कोई एफआईआर दर्ज मत करो। ऐसा होता है क्या? कभी ऐसा होता है कि चोर पकड़ा जाए और उस पर 3500 करोड़ रुपए का माल बरामद हो जाए, 3500 करोड़ का, और फिर कहेंगे 3500 करोड़ रुपए रख लो, चोर को जाने दो, कोई केस दर्ज करने की जरूरत नहीं है। ये वो कहानी है।
तो आप एक्सेप्ट करोगे रीटेंडरिंग का?
हाँ जी,
आप एक्सेप्ट करोगे रीटेंडरिंग?
करेंगे सवाल इसके बाद करेंगे, एक बारी बात पूरी होने दीजिए।
देखिए, हमारा हमारा तो सीधा कहना है, जो घटित हो गया उस पर सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। अब आगे क्या होगा क्या नहीं है वो अलग है, लेकिन चोरी की गई, चोरी पकड़ी गई और इसकी एसीबी से जांच तुरंत एसीबी को फाइल भेजी जाए। ये सीबीआई से जांच का मामला बनता है सीधे तौर पर, ये कोई साधारण मामला नहीं है, ये भ्रष्टाचार का एक बड़ा मामला इस सरकार का, और ये सरकार उस भ्रष्टाचार को छुपाने की कोशिश कर रही है। हम इसको हरगिज नहीं होने देंगे और हम इसको मुकाम तक पहुंचा के रहेंगे। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद माननीय विजेंद्र जी। अब किसी के सवाल, जी एक सेकंड, वन बाय वन पूछेंगे। आकाश ईटीवी पे।
विजेंद्र जी, सवाल ये है कि आम आदमी पार्टी कह रही है कि रिपोर्ट में जो कहा गया है वो है प्रोसीजरल लैप्स, जिसकी वजह से जो दूसरा एएमसी करने की बात कही जा रही है। आम आदमी पार्टी का कहना है कि भ्रष्टाचार हुआ नहीं, रिपोर्ट में कहा गया है, और आपके एलजी साहब ने, एलजी साहब की कमेटी थी, क्लीन चिट दे दी। आप लोग बरगला रहे थे और उसका खुलासा हुआ है, आम आदमी पार्टी का ऐसा कहना है।
प्रोसीजर लैप्स क्या होते हैं? प्रोसीजरल लैप्स क्या होते हैं? ये प्रोसीजरल लैप्स क्यों किए गए? जब आपको मालूम है कि दो लोग ही टेंडर में पार्टिसिपेट करेंगे तो उस टेंडर को ग्लोबल टेंडर किस आधार पे कहा गया? भ्रष्टाचार तो साफ दिखाई दे रहा है, इसमें कहा नहीं कहा गया भ्रष्टाचार नहीं है। जहां कहा गया है वायलेशन हुई है, जहां कहा गया है कि कंपटीशन नहीं हुआ, जहां कहा गया कि ये कोई एस्टिमेट नहीं निकाला गया, जहां कहा गया है कि टेंडर में स्कोप ही नहीं था लोगों के पार्टिसिपेट करने का, सिर्फ उनको ही टेंडर मिलना था, ये पहले से ही तय हो गया था, तो फिर भ्रष्टाचार का ये बड़ा मामला है।
इसमें
सुशांत,
अब ये भ्रष्टाचार को छुपाने के लिए अंग्रेजी के कुछ सेलेक्टिव शब्द जो है उसको इस्तेमाल करके बचना चाहते हैं।
इसमें
सुशांत आज तक।
सर सर मेरा सवाल ये है कि एसीबी से जांच के लिए अब आप आगे क्या प्रोसेस करेंगे, किस तरीके से जाएंगे आदेश में आपको?
देखिए, हमने आंदोलन जारी रखा है और एलजी साहब से भी डिमांड की है कि इसको एंटी करप्शन ब्यूरो में ले जाया जाए, क्योंकि उसके लिए पुख्ता केस बनता है। और ऐसे समय जब रिपोर्ट आ गई है और रिपोर्ट का एक एक पैरा ये बताता है कि इसमें सीबीसी की गाइडलाइंस का वायलेशन हुआ है, इसमें जीएफआर का यानी जनरल फाइनेंस रूल का वायलेशन हुआ है, इसमें टेंडरिंग प्रोसेसिंग में गलती हुई है, इसके अंदर जो टेंडर की बिड थी उसमें आपने दायरा सीमित किया है, जिससे कि जिनको आपने फ़ायदा पहुंचाना है उनको ही बुलाया है, इसमें कोई एस्टिमेटेड कॉस्ट नहीं रखी है। ऐसा कोई टेंडर भला हो सकता है कि जिसमें आपने इसी वैल्यू नहीं रखी हो? तो ये बहुत छोटी बात नहीं है, ये बड़े इसी इसके आधार पर मुझे जहां तक पता है इसके आधार पर कोई भी अधिकारी जिसने भी इसको किया हो और इस फाइल पर मंत्री जी ने साइन किया, उनको तुरंत बर्खास्त करना चाहिए, तभी इस, इसमें निष्पक्ष जांच हो सकती है।
सर, इस जांच से संतुष्ट नहीं है आप?
देख देखिए देखिए एक आप सुनिए।
जांच हुई है, आप कह रहे थे पहले कि एलजी साहब जाँच के लिए जाँच करें, इस जाँच से संतुष्ट
नहीं, जांच से देखो, जांच नहीं, विजेंद्र जी ने जो कहा है, आप, आपकी चोरी पकड़ी गई, आप चोर को छोड़ देंगे, माल बरामद हो गया, माल रखा गया।
ये जांच नहीं है, ये तो
अरे ये प्रो, प्रोसीजरल नहीं है, आपने प्रो, यही तो गलती है, आपने प्रोसीजरल क्यों किया है?
तो फिर क्यों कैंसिल करो?
ये प्रक्रिया में जो गलती की है वो तो जानबूझ के की है ना।
देख
प्रक्रिया में अगर गलती हुई तो वो जानबूझ की हुई है।
अध्यक्ष जी देखिए, एंटी करप्शन ब्यूरो से हमने इस घोटाले की जांच की मांग की थी और यही मांग हमने दिल्ली के एलजी से की थी और एसीबी ने दिल्ली के एलजी से जांच करने की अनुमति मांगी है।
कोई आ...
दिल्ली के एलजी एंटी करप्शन ब्यूरो को अब जांच करने की अनुमति दें और जब तक अनुमति नहीं दी जाएगी तो हमारा संघर्ष और तेज होगा। जब एसीबी ने अनुमति मांगी है तो किस आधार पे अब आप रोक सकते हो? कमेटी ने भी कहा है कि जो ये जो 3500 करोड़ रुपए के बारे में, जो मेंटेनेंस के बारे में कि इसको टेंडर को रद्द कर दिया जाए, रीटेंडर किया जाए, कोई रीटेंडर नहीं होगा। आपको बसें खरीदनी है तो फिर खरीदिए उन्हीं शर्तों के आधार पर और जांच कराइए एसीबी से। हमारी ये मांग है। और कैलाश गहलोत जो दिल्ली सरकार में परिवहन मंत्री हैं, अब उनको अपने पद पर बने रहने का कोई नैतिक अधिकार नहीं है। वो पद छोड़ें या फिर एलजी उनको उनके पद से बर्खास्त करें, ये है हमारी मांग।
जी बने।
पाँच हजार करोड़ का स्कैम है ये, छोटा मोटा स्कैम नहीं है। एक बात। दूसरी बात ये है कि जो ये वर्क ऑर्डर इशू कर दिया जनवरी में, जनवरी में इन्होंने, अब देखिए वर्क ऑर्डर इशू कर चुके हैं जनवरी में। कहीं दुनिया में सुना है कि सरकार किसी को वर्क ऑर्डर दे दे और छह महीने बाद कहे कि हम इसको रोक रहे हैं। ग्यारह जून को उसको रोक दिया। अगर आप गलत नहीं है तो आपने क्यों रोका? अब आप कमेटी ने रद्द करने को कहा है, आप मत मानो। तो प्रश्न यह है कि चोरी तो कर ली, पकड़ी गई, अब उसमें से बीच में से निकलने का रास्ता ढूंढ रहे हैं, बचने का।
दिल्ली सरकार कह रही है कि जो टेंडर का प्रोसेस है, वो जो प्रोटोकॉल है, जो उसके नियम है, उसके अनुसार ही है।
उसके अनुसार नहीं, ये तो कमेटी की रिपोर्ट ने कह दिया, उसके अनुसार नहीं है।
Thank you.
आपने बहुत लास्ट में बड़ा अच्छा कर दिया।